अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ बहुत ही मज़े की ब्राउन लुक, जो कि आप किसी भी इवेंट पे क्रिएट कर सकते हैं, किसी भी ड्रेस के साथ क्रिएट कर सकते हैं। बहुत ही प्यारी स्मजी से आई कलर्स आते हैं और बहुत ही खूबसूरत लगती है। चाहे आप इस लुक को डे टाइम में क्रिएट करें, चाहे नाइट टाइम में क्रिएट करें, किसी भी इवेंट पे आपको जाना हो तो आप ये लुक क्रिएट करें, बहुत ही अच्छी लगेगी। तो वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले स्टेप में अपने फेस को मॉइस्चराइज़ करने के लिए यहाँ पे मैं वैसलीन का लोशन ले रही हूँ और इससे अपने फेस को मॉइस्चराइज़ कर लूँगी अच्छे से, ताकि जो भी फाउंडेशन, जो भी प्रोडक्ट हम अपने फेस पे अप्लाई करें उसमें कोई क्रीज ना पड़े और वो लॉन्ग लास्टिंग प्रोडक्ट हमारे फेस के ऊपर स्टे करे और अच्छे से सेट हो जाए। I am sorry कि मेरी आवाज़ थोड़ी सी ख़राब है क्योंकि मेरा गला बहुत ख़राब है, लेकिन मुझे ये वॉइस ओवर देना पड़ रहा है अपनी वीडियो को कंप्लीट करने के लिए। तो फेस को अच्छे से मॉइस्चराइज़ करने के बाद नेक्स्ट स्टेप में ये टेक्निक का प्राइमर स्प्रे है, ये मैं यूज़ करूँगी आज अपने फेस पे। स्प्रे को अच्छे से करके डैम्प ब्यूटी ब्लेंडर से आपने इसको हल्का हल्का एक दो सेकंड के लिए डैम्प कर लेना है ताकि ये आपके जो ओपन पोर्स हैं उनके अंदर सेट हो जाए और आपकी फाउंडेशन को भी सेट कर दे और क्रीज भी ना पड़े। ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से सेट कर लेने के बाद नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे मैं e.l.f का फाउंडेशन यूज़ करूँगी। ये मीडियम टू फुल कवरेज है e.l.f का फाउंडेशन, तो इसका मैंने एक पंप अपने हाथ पे ले लिया और डॉट्स डॉट्स डाल के अपने फेस के ऊपर मैं इस प्रोडक्ट को लगा लूँगी और उसके बाद ब्रश की ब्लेंडिंग ब्रश और ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से इसको ब्लेंड कर लूँगी अपने फेस के ऊपर और अच्छे से सेट कर लूँगी। फेस पे कोई भी प्रोडक्ट लगाते हुए आपने अपनी नेक को बिल्कुल नहीं भूलना। तो यहाँ पे मेरा फाउंडेशन देखिए सेट हो गया है। उसके बाद मैं मैजिक हेलो का कवर loose powder लूँगी और उसी के स्पॉन्ज से की मदद से मैं इसको सारे अपने फेस के ऊपर जो है वो लगा लूँगी और अपनी फाउंडेशन को सेट कर लूँगी। पाउडर की मदद से फाउंडेशन को सेट करने का मकसद था कि इसमें कोई क्रीज ना पड़े और हमारी फाउंडेशन भी लंबे अरसे तक हमारे फेस के ऊपर स्टे करे विदाउट एनी क्रीज और ख़राब हुए बगैर। इसके बाद यहाँ पे मेरे पास ये कंसीलर है, इसे मैं अपनी आइज़ को कंसील कर लूँगी ताकि जो भी मैं आई कलर अपने आइज़ के ऊपर लगाऊँ वो अच्छे से प्रोमिनेंट हो और मेरा मेकअप जो है वो खूबसूरत सा भी लगे। फिंगर की मदद से मैं इसको ब्लेंड कर लूँगी।
उसके बाद यही कंसीलर लेकर मैं अपनी अंडर आइज़ को भी कंसील कर लूँगी। अंडर आई के लिए बहुत ही कम कंसीलर यूज़ करूँगी, एक डॉट इनर कॉर्नर में और एक डॉट आउटर कॉर्नर में, क्योंकि आजकल जो है वो लेस इज़ मोर ये वाली टेक्निक को फॉलो किया जा रहा है। तो आप जितना कम कंसीलर यूज़ करेंगे तो आपकी आइज़ के नीचे उतनी अच्छी लुक आएगी और अच्छे से ब्लेंड होकर कंसीलर जो है वो आपकी आइज़ के नीचे कवर करेगा। डैम ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से कंसीलर को मैंने सेट कर लिया है। और अब दोबारा से loose powder लेकर मैं इसको सेट कर लूँगी अंडर आई कंसीलर और अपने जो आईलिड के ऊपर मैंने कंसीलर लगाया उन दोनों को मैं सेट कर लूँगी अच्छे से। कंसीलर के बाद loose powder से आपको कंसीलर सेट करना बहुत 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 लाजमी होता है, क्योंकि कंसीलर में बहुत जल्दी जो है वो क्रीज़ पड़ने का ख़तरा होता है। यहाँ पे Revlon का ये मैं शेड ले रही हूँ और इससे अपनी आईलिड के ऊपर हल्का हल्का प्रेस कर रही हूँ। उसके बाद अगले स्टेप में W7 की ये Blazin pallet, इसमें बहुत ही मज़े के ब्राउन शेड्स, पूरी एक फैमिली है ब्राउन शेड्स की। तो उसमें सबसे पहले मैं सबसे लाइट शेड जो है वो ले रही हूँ और ब्लेंडिंग ब्रश की मदद से मैं उसको अपने आइज़ के ऊपर लगा रही हूँ। उसके बाद उससे थोड़ा सा जो है वो लाइट डार्क शेड उसको मैंने चूज़ किया, आउटर कॉर्नर पे उसको मैंने जो है वो रख के ब्लेंड किया और साथ ही साथ इनर कॉर्नर में बैक एंड फोर्थ मोशन में मैंने इसको अप्लाई कर रही हूँ। उसके बाद थर्ड स्टेप में थोड़ा सा और ब्राउन शेड, हल्का सा ऑरेंजिश मैं ले रही हूँ। जब आपकी brown eyes होती हैं तो आप अगर इस तरह का बेसिक सा मेकअप आप किसी भी इवेंट पे अप्लाई करते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है, चाहे आपने ड्रेस किसी भी कलर का पहना हुआ हो, ये वाला मेकअप आपके हर ड्रेस कलर के साथ जाएगा। अब मैं यहाँ पे ब्लेंडिंग ब्रश ले रही हूँ, वो भी बॉबी ब्राउन का, और इससे मैं इन कलर्स को ब्लेंड कर रही हूँ आपस में ताकि कोई भी हार्श लाइन या क्रीज जो है वो नज़र ना आए। आउटर कॉर्नर को भी अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ और बैक एंड फोर्थ में इनर कॉर्नर पे लेकर जा रही हूँ कलर, ताकि मेरे सारे कलर जो है वो अच्छे से सेट हो जाए। उसके बाद सबसे डार्केस्ट शेड और लास्ट शेड जो मैं अप्लाई करूँगी, जिसको मैं अपनी आईलिड के ऊपर भी अप्लाई करूँगी और कॉर्नर्स को भी डार्क कर दूँगी इसी शेड से, और इन सारे कलर्स को आपस में ब्लेंड कर लूँगी। और यही तीनों कलर लेकर मैं अपनी लोअर आई के ऊपर भी लगाऊंगी। अच्छे से ब्लेंडिंग कर लेनी है ताकि कोई भी क्रीज जो है वो ना पड़े और कोई भी हार्श लाइन ना दिखे और आपका आई मेकअप बहुत ही स्मूथ लगना चाहिए।
अब वही ब्लेंडिंग ब्रश लेकर मैं डार्कर और लाइटर शेड को मिक्स करके अपनी लोअर आइज़ को भी कवर कर रही हूँ। जो मेरी वाटर लाइन है उससे थोड़ा सा बाहर निकाल के मैं लगा रही हूँ। इसी तरह मैं अपनी दूसरी आई को भी कर लूँगी। और यहाँ पे ये लॉरियल का मैजिक वैंड काजल पेंसिल है, इसको मैं लेके अपनी आइज़ के अंदर अप्लाई करूँगी। लोअर लैश लाइन और अपर लैश लाइन के ऊपर मैं इसको अप्लाई करूँगी। उसके बाद लैशेज़ लगा रही हूँ मैं। लैशेज़ लगाने के बाद लुक जो है वो कुछ इस तरह की है। यहाँ पे मैं टेक्निक का जो है ये पैलेट ले रही हूँ। इसमें एक डार्क ब्राउन शेड है और एक लाइट शेड है। तो मैं डार्क ब्राउन शेड को एज अ ब्लशन जो है वो आज यूज़ कर रही हूँ। तो मैं कुछ इस तरह से अप्लाई करूँगी कि मेरा फेस जो है वो थोड़ा लिफ्ट भी लगे और ब्राउन्जर की भी जो है वो कमी महसूस ना हो। तो मैं थोड़ा सा फैला के जो है अपनी चीक्स के ऊपर इसको लगा रही हूँ ताकि मेरी लुक जो है वो कम प्रोडक्ट यूज़ करके कंप्लीट हो जाए। क्योंकि ब्राउन आई लुक है तो ब्लशन जो है वो भी मस्ट ब्राउन ही होनी चाहिए। तो आपका जो लुक है मेकअप का वो बहुत ही प्यारा जो है वो न्यूड सा ब्राउन सा लगता है। इसके बाद ये न्यूड पीएस का है ब्राउन्जर, मेरे पास लिक्विड ब्राउन्जर है क्रीमिश फॉर्म में, इसको मैं लगाऊंगी। ये भी ब्राउन कलर में है तो इसको इसमें जो है वो शाइन सा है, तो मैं फिंगर की मदद से इसको अपनी चीक बोन के ऊपर प्लेस करके रब कर दूंगी। उसके बाद रिवाज का लिप लाइनर मैं ले रही हूँ अपनी लिप्स को लाइन करने के लिए। अपने लिप्स को मैंने उसी शेप में रखना है, कोई भी इन्हेंस नहीं करने लिप्स। तो जो मेरी ओरिजिनल नेचुरल शेप है लिप्स की मैं उन्हीं को फॉलो करूँगी और लिप लाइनर से मैंने उनको लाइन कर लिया है। अब यहाँ पे हुदा ब्यूटी का शेड ले रही हूँ ब्राउन और इसको अप्लाई कर दूँगी मैं अपने लिप्स के ऊपर। ये मैट शेड है तो इसकी बहुत ही प्यारी मैट से फिनिशिंग आती है लिप्स के ऊपर।
अपने लिप्स पे लिपस्टिक अप्लाई करने के बाद सबसे लास्ट स्टेप ये पीएस का जो है वो मैं सेटिंग मिस्ट ले रही हूँ, एलोवेरा।
तो ये थी जी आज की वीडियो। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को थम्स अप जरूर दीजिएगा और नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और आप में से किस किस ने ये लुक को क्रिएट किया और आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। तो वीडियो को थम्स अप जरूर दीजिएगा और शेयर भी जरूर कर दीजिएगा और अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।